क्या है किसानों के मन की बात? क्या वो चाहते हैं मोदी सरकार से? अंतिम बजट में उनकी क्या इच्छाएं हैं जो उन्हें लगता है कि अगर पूरी होंगी तो किसान भी खुश होगा, देश भी तरक्की करेगा। इन तमाम मुद्दों पे हम बात करेंगे, किसानों के मन की बात जानेंगे और इसलिए एक गांव में हम मौजूद हैं। सबसे पहले चौधरी साहब आपसे शुरुआत करना चाहूँगा। ये जो आने वाला बजट है इसमें किसानों पे बड़ा फोकस है, किसानों से बड़ी उम्मीदें जताई जा रही हैं। आपको क्या लगता है कि बजट में क्या होना चाहिए कि आप भी खुश रहें और सरकार को भी बड़ा फायदा मिल जाए?
मेरा सरकार से निवेदन ये रहा है, नीति आयोग की बैठक में भी मैंने सुझाव रखा है कि न्यूनतम समर्थन मूल्य की व्यवस्थाएं अब चलने वाली नहीं है, हमको इसे कंपलसरी रिजर्व प्राइस करना होगा। मेरा ये निवेदन यह कि सरकार को जीएसटी तमाम एग्रीकल्चर इनपुट पे जीरो कर देनी चाहिए और जो किसानों के उपकरण हैं छोटे छोटे कृषि के हैं, उन पर जीएसटी पाँच प्रतिशत से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए।
एमएसपी आज जरूरत है। अगर मोदी सरकार सच में किसान के लिए कुछ करना चाहती है तो एमएसपी पे कानून बनाए।
हम्म
हमें ना तो ऋण माफ करवाना चाह रहे ना कुछ चाह रहे।
हम्म
हमें तो जो हमारे कच्चे और पक्के माल की पूर वो है मूल्य उसका डिफरेंस खत्म होना चाहिए।
हम्म।
किसान अपने आप खुद ही खुद स्वतः ही खुशहाल हो जाएगा।
आपको क्या लगता है कि सरकार ऐसा एक कदम दो कदम क्या उठाए कि आपके मन की भी बात पूरी हो जाए और आगे उनको भी फायदा हो?
सरकार को चाहिए कि किसानों को जो फसलों का उचित मूल्य मिलना चाहिए।
हम्म
किसान को मजबूत बनाने के लिए पहली बात तो यह है कि लघु उद्योग के लिए उसे कुछ कुछ उत्साहित करें, लोन दें।
सहायता। हम्म
दूसरे उसकी फसलों का ठीक मुआवजा, ठीक कीमत दें।
इस गवर्नमेंट से जो है जो कदम उठाए हैं वो किसान के हित में है, लेकिन एक सिस्टम इस तरीके से बनना चाहिए कि जो सुविधाएं जो चल रही हैं, जो किसान के प्रति चल रही हैं, वो सुविधाएं किसान तक पूरी तरह से पहुंच भी रही हैं या नहीं।
युवाओं को रोजगार की मुहैया कराएं, किसी भी सूरत से कराएं, या उनको लघु उद्योग के लिए ऋण अदा करें।
अगर ये सरकार उन उस तरफ ध्यान देती है, वो कदम उठाती है तो किसान भी सरकार का साथ देंगे और जाहिर है अगर किसान खुशहाल तो देश खुशहाल होगा।